हलो काईट, स्वागत है आपका इस वीडियो चैनल न्यू अन्लिमिटेड इस्टेडी में आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्रेजिडेंट के एमर्जेंसी पावर्स के बारे में कि हमारे इंडिया के जो प्रेजिडेंट है उनके पस कौन-कौन सी इंपोर्टेंट एमर्जेंसी पावर्स होती है तो यदि आप इस चैनल पर न्यू है तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सबस्क्राइब करेगा और इसके साइड में जो बैल आइकन है उसको भी प्रेस करना ना भूलिएगा तो हम बात करते हैं प्रेजिडेंट के एमर्जेंसी पावर्स के बारे में तो बैसिकली हम जानते हैं कि हमारे जो इंडिया के प्रेजिडेंट है वह हमारे दफ़र्स्ट सिटिजन आफ एउडिया कहे जाते हैं अब basically तोड़ पर इनके पास three type की emergency powers इनके पास होती है सबसे पहले जो powers होती है state emergency की होती है जो article 356 में आती है इसमें next होती है financial emergency power जो article 360 में आती है जैसे कि हमारी country में कोई भी financial stability आ जाए या credit या हमने बहुत ज़्यादा rent ले लिया हो उस condition में इस emergency को लगा जाता है next है national emergency जो article 352 के अंतरगत आती है इसमें president के दौरा या emergency power तब लगाई जाती है जब हमारे country में कोई war की condition बन जाती है या other external कोई aggression हो जाता है या internal pricing हो जाती है जिसके कारण या power लगाई जाती है या emergency लगा जाती है fundamental changes हमारी country में किये जाते है वह president के द्वारा ही किये जाते है I hope आपको इस वीडियो अच्छा लगा हो यदि आपको इस वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like, share and subscribe करना नहीं भूलेगा Thank you very much for watching this video